नमस्कार आपका स्वागत है इंडिया वॉइस ने इंडिया वेट्सिस इंग्लैंड केरल बार्ट पीड़तों के लिए टीम इंडिया करेगी एक और बड़ा काम टीम इंडिया ने इंग्लैंड के खिलाव 5 मैचों की सिरीज का 30 टेस्ट मैच 203 रनों से जीत लिया है इस जीत के साथ भार्टी टीम ने सिरीज में वापसी की है और इंग्लैंड की बड़त को 2-0-1 कर दिया जीत के बाद कप्तान विराड कोली ने मैच प्रेजेंटेशन के समय कहा कि वो ये जीत केरल बाड़ पीर्तों को समर्पित करना चाहते हैं इसके बाद अब खबर आ रही है कि टीम अपनी मैच फीज भी केरल बाड़ पीर्तों को डोनेट करना चाहती है अभी फिलहाल इसके कोई अधिकारी घोशा नहीं हुई है और इस राशी के बारे में कुछ नहीं बताए गया है लेकिन अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये खरीब दो करोल रुपे होगी किसी भी टेस्ट मैच के प्लेइंग 11 में शामिल खिलाडियों को 15 लाख रुपे मिलते हैं जबकि बाहर बैठे खिलाडियों को इसका आधा एमॉंट मिलता है ऐसे में एक मैच के लिए टीम को करीब 2 करोल रुपे मिलते हैं विराट ने मैच प्रिजन्टेशन के समय कहा था हम एक टीम की रूप में इस जीट को केरल के बाढ़ फीर्टों को समर्पित करना चाहते हैं भारती क्रिकेट टीम के रूप में उनके लिए ये हमारा प्रयास है, वहां समय मुश्किल है। विराट में जब मैच प्रिजेंटेशन के दौरान ये खोशा की, तो दर्शकों ने तालिया बजा कर इसका स्वागत किया। केरल में बाढग कहर बरपा रही है, जिसकी कारण तीन सो से अधिक लोगों की जान जा चुकी है। स्पोर्ट्स डेस्क, एंडिया वाइफ।